Hi guys, welcome to study couch. तो अभी रिसेंटली petrol और डीजल के प्राइसेस जो हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा हाइक हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। तो इस लेक्चर में हम बेसिकली petrol डीजल की प्राइस किस तरीके से कैलकुलेट होती है इसके बारे में समझेंगे। उसके साथ साथ अगर पेट्रोल को gst के अंदर लाया जाता है तो ऐसी सिचुएशन में जो पेट्रोल है उसकी प्राइसेस क्या होंगी, क्या उस पर इफेक्ट पड़ेगा, इसके बारे में भी पूरा डिटेल में हम बात करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to study couch. Okay, so let's start. तो एकदम बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि इंडिया में जितना भी Crude Oil का यूज़ होता है उसका 20% जो है वो ही बस इंडिया में प्रोड्यूस होता है। उसके अलावा बाकी 80% जो है वो इंपोर्ट किया जाता है बाकी कंट्रीज से, जैसे कि ब्रेंट का Crude Oil हो गया या फिर जो WTI है वहाँ का Crude Oil हो गया। ये दोनों क्या है इसके बारे में नीचे आपको एक वीडियो मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो जो ये 80% इसमें मेजरली जो ओपेक कंट्रीज होती हैं, जिनको कि organisation for petroleum exporting countries के नाम से जाता है, उनका जो Crude Oil है जिसको कि ब्रेंट Crude Oil हम बोलते हैं, वहाँ से इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है। तो अगर हम मान लेते हैं कि जो Crude Oil है उसकी प्राइस अभी $71 पर बैरल है, मतलब एक बैरल जो कि 159 लीटर के इक्वल होता है, उसका रेट जो है $71 हमको यहाँ पे देना पड़ेगा। अब ये तो वहीं पे रेट है, ठीक है, जहाँ पे वो प्रोड्यूस हो रहा है। उसके अलावा अगर इसको इंडिया में लेके आना है तो सी के रूट से जब हम इसको लेके आएंगे तो जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होगा उसको अगर हम इंक्लूड करते हैं, जिसको कि ओशियन फ्राइट के नाम से जाना जाता है, वो बेसिकली अगर हम मान लें कि $3 पर बैरल है, ठीक है, $3 यहाँ पे और इसमें ऐड हो जाएगा, तो अब हमारी कॉस्ट जो है $71 पर बैरल हो जाएगी। अभी तो ये डॉलर में, अब इसको हमें रुपए में भी एक्सचेंज करना है। और अभी करंट सिचुएशन में हम देखें कि डॉलर टू रुपीज़ जो एक्सचेंज रेट है जो कि अभी 72.55 है, और राउंड फिगर हम उसको ले लेते हैं सिंप्लीफिकेशन के लिए, तो हम इसको मान लेते हैं 72 है। तो अब इस दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो टोटल कॉस्ट जो हमारे पास आएगी वो 5328 रुपीज़ पर बैरल आ जाती है। और लीटर में अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं 159 से हम इसको डिवाइड कर देंगे तो मतलब हमारे पास जो कॉस्ट आएगी वो आएगी 33 रुपीज़ पर लीटर की Crude Oil की कॉस्ट ये हमारे पास में आती है। तो ये तो यहाँ पे आते ही है। उसके अलावा जैसे कि अगर जो Crude Oil है इसको अगर हम रिफाइन करते हैं, क्योंकि पेट्रोल डीजल हमें ऑब्वियसली बनाना है, तो वैसी सिचुएशन में जो कॉस्ट लगती है उसकी वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट होता है। जैसे कि पेट्रोल के रेस्पेक्ट में अगर हम देखें तो रिफाइनिंग प्रोसेस वगैरह में जो कॉस्ट लगता है, उसको एंट्री पे जो कॉस्ट लगता है, लैंडिंग कॉस्ट लगता है, या फिर कोई और ऑपरेशनल कॉस्ट वगैरह जो लगते हैं, उन सब के एक मार्जिन लिया जाता है, जिसको कि पेट्रोल में 2.62 रुपीज़ पर लीटर माना जाता है और डीजल में 5.91 रुपीज़ पर लीटर माना जाता है। उसके अलावा जैसे ऑयल मार्केटिंग कंपनी जो कि इंडिया में है, जो रिफाइनिंग प्रोसेस करती हैं, उनकी जो फ्राइट कॉस्ट है या फिर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो petrol के लिए 3.31 रुपीज़ पर लीटर होती है और डीजल के लिए 2.87 रुपीज़ पर लीटर होती है। तो इसकी वजह से जो petrol जिसकी इनिशियली यहाँ पे प्राइस 33 रुपीज़ पर लीटर थी, वो इन दोनों को ऐड करने के बाद 38.93 रुपीज़ पर लीटर हो जाती है। और डीजल के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो इनिशियली ये 33 था और इन दोनों को 5.91 और 2.87 को ऐड करने के बाद में ये 41.78 रुपीज़ पर लीटर हो जाता है। अभी यहाँ पे कोई भी टैक्सेशन वगैरह लगाया नहीं गया है। तो अगर हम टैक्सेशन को स्टार्ट करते हैं, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती है या फिर रोड सेस जो लगाया जाता है, रोड टैक्स जो लगाया जाता है, उसकी अगर हम बात करें जो कि petrol पे 19.48 रुपीज़ पर लीटर लगाया जाता है। उसके अलावा डीजल पे जो 15.33 रुपीज़ पर लीटर लगाया जाता है। उसके अलावा जैसे पेट्रोल पंप के जो डीलर्स वगैरह होते हैं वो भी अपना कमीशन लेते हैं, वो पर लीटर के बेसिस पे ही लेते हैं, जो कि petrol पे 3.62 रुपीज़ पर लीटर लेते हैं और डीजल पे 2.52 रुपीज़ पर लीटर लेते हैं। यहाँ पे ये जो डाटा है ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है, ये एक एग्जाम्पल के तौर पे हम इसको कंसिडर कर रहे हैं जिससे कि हम समझ सकें कि किस तरीके से जो petrol और डीजल की प्राइसेस हैं वो इंक्रीज होती हैं, डिक्रीज होती हैं, किस तरीके से उनको कैलकुलेट किया जाता है। तो जब petrol की प्राइस में ये एक्साइज ड्यूटी वगैरह या फिर पेट्रोल पंप डीलर्स का जो कमीशन है इन सबको ऐड किया जाता है, जो कि पहले 38.93 थी, अब 62.03 रुपीज़ पर लीटर हो जाती है। वैसे ही डीजल की प्राइस जो कि पहले 41.78 थी और अब 59.63 रुपीज़ पर लीटर हो जाती है। यहाँ पे अभी सेंट्रल गवर्नमेंट का ही टैक्स लगाया गया है। उसके अलावा एक लोकेशन अब हम कंसीडर करते हैं, क्योंकि हर स्टेट में या फिर यूनियन टेरिटरी में जो वैट है, जिसको कि वैल्यू एडेड टैक्स हम बोलते हैं, डिफरेंट होता है petrol और डीजल पे। जैसे कि दिल्ली के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो दिल्ली में जो वैट लगता है वो petrol पे 27% का लगता है और डीजल पे 16.75% का यहाँ पे वैट लगाया जाता है दिल्ली में। उसके अलावा जो पॉल्यूशन टैक्स या फिर पॉल्यूशन सेस के नाम से भी 25 पैसे इसमें ऐड किए जाते हैं। तो यहाँ पे जो petrol है उसमें 16.21 रुपीज़ पर लीटर ऐड किया जाता है वैट के रूप में, यहाँ पे दिल्ली के रेस्पेक्ट में यहाँ बात की जा रही है। उसके अलावा petrol में 9.91 रुपीज़ पर लीटर ऐड किया जाता है। तो इसके बाद में जो फाइनल प्राइस आती है petrol की, जो कि हम पेट्रोल पंप पे खरीदते हैं दिल्ली के रीजन में अगर हम बात करें तो वो अराउंड 78.24 रुपीज़ पर लीटर हो जाती है। उसके अलावा डीजल की प्राइस जो कि 69.54 रुपीज़ हो जाती है। तो इस तरीके से जो petrol एंड डीजल की प्राइसेस हैं वो यहाँ पे बनती हैं, कैलकुलेट की जाती है। और इनमें जो ये पुराने रीजन्स है, वैट वगैरह का इंक्रीमेंट हो गया या फिर Crude Oil की प्राइसेस में बढ़ोतरी हो जाती है या फिर जैसे ऑयल मार्केटिंग कंपनी जो वो अपना परसेंटेज बढ़ा जाती हैं, तो ऐसी सिचुएशन में जो क्रूड ये petrol और डीजल जो है इनकी प्राइसेस में काफ़ी ज़्यादा हाइक और इंक्रीमेंट होता है।
और अगर हम मान लेते हैं कि petrol जो है वो gst के अंदर में आ रहा है, जिस पे अभी करंट सिचुएशन में स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट अलग अलग अपने टैक्स लगाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी वगैरह लगाती है और जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अपना वैट लगाती है। तो जैसे कि अभी दिल्ली के रेस्पेक्ट में हम बात कर रहे थे कि करंट प्राइस जो petrol की है वहाँ पे हम मान लेते हैं 78.24 रुपीज़ पर लीटर है, जिसमें 19.48 रुपीज़ सेंट्रल टैक्स लग रहा है और 16.21 जो है वो वैट लग रहा है। इन दोनों को इंक्लूड करके टोटल प्राइस यहाँ पे इतनी है और इसमें से हम इस टैक्स को हटा देते हैं तो हमारे पास जो प्राइस बचती है वो बचती है 42.55 रुपीज़ पर लीटर। अब यहाँ पे gst जो है जो कि तीन ब्रैकेट में लगता है, या तो 12% में, 18% या फिर 28%। अगर वो 12% के ब्रैकेट में उसको रखा जाता है petrol को, तो जो petrol की प्राइस होगी वो दिल्ली के रेस्पेक्ट में यहाँ पे 47.65 रुपीज़ पर लीटर हो जाएगी। और gst अगर 18% के ब्रैकेट में रखा जाता है तो 50.21 रुपीज़ पर लीटर हो जाएगी। अगर 28 में रखा जाता है तो 54.47 रुपीज़ पर लीटर हो जाएगी। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे मिलेगा अगर जो petrol है अगर उसको gst के अंदर में रखा जाता है। gst यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। तो यही थी कुछ important information petrol and diesel के प्राइसेस के बारे में, किस तरीके से वो कैलकुलेट की जाती है, कितना उसमें टैक्स दिया जाता है और अगर petrol को gst के अंदर लाया जाता है तो उसमें कितना डिफरेंस हमको देखने को मिल सकता है। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.